Hi humans and welcome back to Humanities. I am Purva and आज की वीडियो में हम डिकोड करेंगे क्या होने वाली है हमारी class twelfth political science board exam की फाइनल तैयारी, फाइनल प्लान आज डिस्कस कर लेते हैं। We just have two days, परसों हमारा एग्जाम है, तो चलिए फटाफट से चेकलिस्ट देखते हैं क्या कुछ मिस तो नहीं हो रहा है, कैसे हमें तैयारी करनी है इन दो दिनों में, अपना ऑल इन जो मेहनत करनी है उसके लिए ये वीडियो बनाई है। Quickly let's get started. चलिए जी एक बार फटाफट से चेकलिस्ट देख लेते हैं। सबसे पहला और अहम स्टेप जो पूरे साल से आप लोग करते आ रहे हैं वो है एनसीईआरटी। अगर किसी ने एनसीईआरटी की शक्ल नहीं देखी, बिल्कुल नहीं पढ़ी है तो भूल जाओ, सिर्फ गाइड्स और वीडियो से कुछ नहीं होने वाला। NCERT is very important, so I am pretty sure सबने यार मिनिमम चार पांच बार एनसीईआरटी अपनी दोनों ही बुक्स जो है वो पढ़ ली है। So NCERT line by line जो है सभी ने कवर कर ली है, लाइन बाय लाइन कवरेज हो चुकी होगी या फिर हो जाएगी, दो दिन काफी होते हैं। चलिए जी उसके बाद आता है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर। देखिए जी दोनों videos book one book two की मैंने डाल दी हैं, राइट। लाइव सेशन लिया था, डेली आप साढ़े छः सात बजे के अराउंड आएंगे चैनल पे, लाइव क्लासेस चलती हैं। दोनों वीडियोस देख लो, उसकी पीडीएफ फ्री में telegram channel पे अवेलेबल है। telegram channel simply human search करोगे मिल जाएगा। अराउंड ट्वेंटी फाइव थाउजेंड सब्सक्राइबर्स है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। जो भी वीडियो मैं यहाँ पे बताने वाली हूँ सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ठीक है। ये क्वेश्चन जरूर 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 करके जाना, कह रही हूँ एट्टी परसेंट निचोड़ है, यहीं से आता है, बहुत अच्छी आपकी रिवीजन हो जाएगी। कार्टून क्वेश्चंस की बात करें, proper PDF available on Telegram, video चाहिए वीडियो यहाँ पे है, ठीक है जी, जरूर करके जाएंगे। इसमें मैंने आपको आंसर राइटिंग का तरीका समझाया है। एक जो क्वेश्चन है कार्टून का वो दो नंबर का आता है, राइट। वो कौन सा शॉर्ट आंसर लिखना है और उसमें कौन सा पार्ट लॉन्ग वाला आंसर है, ध्यान दीजिएगा, राइट। मैप की अगर हम बात करें तो आपको केवल प्लेसेस आइडेंटिफाई करनी है, राइट। आपको किसी लीडर का नेम दे देंगे या फिर लीडर के बारे में डिस्क्रिप्शन दे देंगे, राइट, या फिर कोई इवेंट हुआ है किस प्लेस से वो एसोसिएटेड है, ऑलरेडी मार्क्ड होगा, आपको केवल आइडेंटिफाई करना है, लिंक करना है। इसका भी एक तरीका है, प्रॉपर टेबल बनती है मैप क्वेश्चन के लिए, राइट। तो जो पूरा तरीका है वो मैंने सैम्पल Question Paper जो डिस्कस किया है उसमें समझाया है, आपकी अप्रोच क्या रहेगी एग्जाम में पेपर अटेम्प्ट करते समय। और एमसीक्यूज बारह आ रहे हैं जी, अगर आपने अच्छे से एनसीईआरटी पढ़ी है तो आपका एमसीक्यूज वाला पार्ट सॉल्व है। आप हजारों वीडियो देखिए, लाखों वीडियो देखिए, उससे कोई भी आप बारह एमसीक्यू में कितना ही उखाड़ लेंगे, आप कितना टाइम उसके लिए इन्वेस्ट करेंगे, राइट। उसका सिंपल एक फंडा है, एनसीईआरटी को मन लगा के पढ़िए। ये हमारी चेकलिस्ट है, राइट। एक चीज जो इंपॉर्टेंट यहाँ पे रह गई है वो क्या है, sample question paper and past year questions.
इन दोनों का भी सोल्यूशन यहाँ पे है हमारे पास। सैम्पल Question Paper कल ही डिस्कस किया है लाइव, जाके देख लो, सिखाया है कि पेपर को अटेम्प्ट कैसे करना है, क्या अप्रोच रहेगी। Talking about the most important part, past year questions, वो क्वेश्चंस जो रिपीटेडली पूछे जाते हैं हर साल, यहीं से आपका यार मैं कहूँगी 70 टू 80% उठ के आता है, राइट क्लियर। इसके लिए मैंने क्या किया है जी, 5 गेस पेपर बनाए हैं based on past year questions. मैंने क्या किया, मैंने पिछले 5 से 6 सालों के सारे 25 क्वेश्चन पेपर्स को एनालाइज किया। हर एक साल 4-5 सेट होते हैं, सबको एनालाइज किया और 5 पेपर बना डाले as per your paper pattern, जैसा आपका पेपर है एकदम सेम वेटेज के साथ पूरा कंबाइन करके 5 गेस पेपर्स आपको मिलेंगे। जिसने अभी तक नहीं लिए हैं ले लीजिए। सिंपली वेबसाइट पे जाना है, कोर्सेज पे क्लिक करना है, pol science answer writing test series आपको वहां पे दिखेगा, उस पर बाय नाउ क्लिक करते ही केवल 199 रुपीज का कूपन कोड लग जाएगा एंड 199 में आपको 5 guess paper along with the answer की मिल जाएगी। जरूर सॉल्व करके जाना, जरूर इनको रिवाइज करके जाना, राइट क्लियर है। इसमें आंसर चेकिंग इंक्लूडेड अब नहीं है क्योंकि 2 दिन रह गए हैं। चलिए हमारा पूरी चेकलिस्ट हो गई है, अब चलते हैं एक इंपॉर्टेंट चीज पे, जो कि है कि मैम फुल रिवीजन। अब 2 दिन रह गए हैं तो कंप्लीट रिवीजन ही हमें करनी पड़ेगी। जी हाँ, तो हमारी लाइव जो क्लासेस हैं आज और कल की, आज हम करेंगे कवर बुक 1 की one shot revision at 6:30 PM, ठीक है जी। और कल हम कवर करेंगे बुक 2 की one shot revision at 6:30 PM. Is it clear everyone? सब फटाफट से बेल आइकन पे क्लिक कर दो, जैसे ही हम लाइव आए आपको नोटिफिकेशन आ जाए और बहुत कम टाइम में हम मैक्सिमम तरीके से फुल रिवीजन कर सके। वन शॉट बुक 1 और वन शॉट बुक 2 आज से हमारी शुरू हो जाएगी, तो सबको समय पे आ जाना है और फ्री रिसोर्सेज का भरपूर इस्तेमाल करना है। क्लियर एवरीवन? बहुत अच्छे। एक और मैं इंपॉर्टेंट चीज बोलना चाहूंगी बच्चा, 2 दिन रह गए हैं तो फोकस आपको बुक 2 से इन चैप्टर्स पे जरूर करना है। ये ऐसे चैप्टर्स हैं जिन पे चैप्टर के किसी भी कोने से ना लॉन्ग मार्कर आ सकता है, 6 मार्कर आ सकता है। Recent developments in Indian politics, regional aspirations and challenges to nation building, ये 3 चैप्टर्स बुक 2 से जरूर जरूर इनके हर एक टॉपिक से अपना रेडीमेड आंसर बना लो, ठीक है। हर एक टॉपिक से अपना आंसर ऑलरेडी नोट्स के फॉर्म में तैयार कर लो जो आप अपने एग्जाम में लिख के आएंगे। I hope सभी के नोट्स बन चुके हैं, सभी के आंसर्स रेडी हैं टॉपिक वाइज, जैसे मैंने आपको पूरा साल बोला है उन्हीं को अब रिवाइज करो, वही काम आने वाले हैं, उन्हीं को चिट्टी द रोबो की तरह आप अपने Board Exam में छाप के आने वाले हैं, ठीक है जी। बुक 1 की बात करें, सारे ही चैप्टर्स की सेम वेटेज है, जो लास्ट वाला चैप्टर है ग्लोबलाइजेशन, वो दो मार्क्स कम, यानी कि चार मार्क्स की उसकी वेटेज है, बाकी सबकी सिक्स मार्क्स की है, तो सारे ही इक्वली इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, लेकिन बुक टू में ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं। Is it clear everyone? बहुत अच्छे। आपको जिस भी एक चैप्टर में डाउट आ रहा है, सिंपली दो PLAYLIST है, एक बेसिक वाली है जिसको बिगिनर लेवल का समझना है वो यहाँ वाली PLAYLIST को चेक करे, और जिसको रिवीजन करना है बेसिक्स क्लियर है वो इस वाली PLAYLIST को चेक करे। Is it clear? और फटाफट से डिस्क्रिप्शन में सारी वीडियोस की आपको लिंक मिल जाएगी, तो बहुत अच्छे से अपनी तैयारी को स्ट्रॉन्ग कर लो। दो दिन काफ़ी होते हैं अगर दिल लगा के मेहनत की जाए तो। चलिए फिर मिलते हैं आज के लाइव सेशन में। You are at Humanities, happy learning. I will see you in the next video. Don't forget to like, share and subscribe to the channel.